Hello guys, welcome to Mystic Hindi Tarot. कैसे हो आप सब लोग? I hope, I wish, I pray आप सब लोग ठीक होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। सो, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं, अगेन ये एक जनरल टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। मैरिड हो, अनमैरिड हो, नो कॉन्टैक्ट में हो या कॉन्टैक्ट में हो या लो कॉन्टैक्ट में हो, सब लोग ये रीडिंग देख सकते हो। इस रीडिंग में हम ये देखने वाले हैं कि आपके पर्सन के सच्ची इंटेंशंस क्या है आपको लेकर, सच्ची मायनों में वो क्या फील करते हैं, उनके इमोशंस, उनकी फीलिंग्स, उनके इंटेंशंस क्या है, वो हम इस रीडिंग में देखने वाले हैं। सो या let's start the reading. देखते हैं कि क्या कुछ आपके लिए इंटेंशन रखे हुए हैं इस पर्सन ने। है उनकी सच्चे इंटेंशंस क्या है उन्हें लेकर। ओके, तो मैंने यहाँ पे कैंडल को कर लिया है लाइट। चलिए देखते हैं कि आपके पार्टनर की ट्रू इंटेंशंस क्या है। ओके, एक चीज़ मतलब शुरू करते ही मुझे एक चीज़ मैंने नोटिस कर ली है कि आपके पर्सन ना हमेशा ऑफ ट्रैक होते हैं। मतलब आप कुछ बोलते हो वो कुछ समझते हैं, अपनी मर्ज़ी चलाने की कोशिश करना, कभी कभी एकदम से जोन आउट हो जाना, रिश्ते से एकदम से कट ऑफ हो जाना, ज़्यादा अटेंशन ना दे पाना। So this is their problem. Okay, बहुत बार ये ऑन एंड ऑफ भी करते होंगे, बहुत off track kind of personality है। एक इनके अंदर एक चीज़ मिसिंग है, वो है कंसिस्टेंसी, ऐसा मुझे लग रहा है, ठीक है, जो मैं मैंने चीज़ नोटिस करी। ओके, मतलब आपके लाइफ में रहने से ज़्यादा ही आपके लाइफ से बाहर ही होते हैं, हमेशा आपसे कट ऑफ होते हैं, या बात नहीं करना या झगड़े फसाद आप दोनों में। तो मैं मेजॉरिटी ऑफ the time ये पर्सन आपसे दूर होते हैं या ऑफ ट्रैक होते हैं, ठीक है। ओके ओके, एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगी इस पर्सन के लिए जो आपको सुनने में इतनी अच्छी नहीं लग सकती है, आ, लेकिन जो है वो है कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिस्ट है। अब अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिस्ट को हमारे मराठी में बोलते हैं संधि साधु। मतलब इनको एक मौका मिल जाए बस फ़ायदा उठाने का, ये फ़ायदा उठाने में पीछे नहीं रहते। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि यहाँ पे सौ लोग देख रहे हैं तो सौ लोगों के पार्टनर ऐसे हैं, लेकिन हाँ कलेक्टिव लेवल पे ये रीडिंग निकल के आ रही है कि ये, ये आप जिससे भी डील कर रहे हो, ये आपको लेकर हमेशा से ही ऐसा इनका माइंडसेट रहा है कि मेरा क्या फ़ायदा, you know, इसमें मेरा क्या फ़ायदा, अगर मैं तुम्हारे साथ रहता हूँ तो मेरा क्या फ़ायदा है। या या इसने इस पर्सन ने ऐसा भी हो सकता है कि आपके पास बहुत कुछ है और उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करी है। मे बी आपकी एनर्जी, आपका पैसा, आपका प्यार, इस पर ये पर्सन बहुत गिविंग एनर्जी में नहीं होते हैं, रिसीविंग एनर्जी में होते हैं। मुझे चाहिए, मुझसे प्यार करो, मुझे अटेंशन दो, मुझे पैसा दो, मुझे सपोर्ट करो, ऐसा कुछ मुझे यहाँ पे दिख रहा है। तो हाँ, थोड़ा सा बी केयरफुल, बहकर अपने आप का लॉस नहीं करवाना है, ठीक है। दूसरी चीज़, ये आपसे छोटे भी हो सकते हैं उम्र में, हो सकता है कि आप उनसे उम्र में बड़े हो या आपसे उम्र में छोटे हैं, ठीक है।
क्योंकि आपकी मैच्योरिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा लग रही है इनसे। दूसरी चीज़ मैं ये भी देख रही हूँ कि मेजॉरिटी ऑफ द टाइम ये रिश्ते में उतने सीरियस नहीं रहे हैं जितने सीरियस आप रहे हो। आपकी सीरियसनेस, आपकी डेडिकेशन, आपकी लॉयल्टी ज़्यादा हमेशा से ही ज़्यादा रही है इस रिश्ते में, ठीक है। लेकिन हाँ, ये पर्सन ऐसे है कि रिश्ता हमेशा ख़त्म करने के लिए आ, मतलब ऐसा कभी नहीं होता होगा कि ये पर्सन चले गए तो चले गए, वापस नहीं आए। दे इफ़ दे गो वो वापस भी आते हैं। तो चीज़ों को ठीक करने में बिलीव करते हैं ये पर्सन, ओके। ऐसा नहीं है कि बस छोड़ दिया तो छोड़ दिया, ख़त्म तो ख़त्म, नहीं। आ, किसी ना किसी तरीके से फिर से ट्राई करते हैं to come back with you, चाहे फिर वो आपके बात सुन करो, बात मान करो या कॉम्प्रोमाइज़ करना हो, जो भी करना हो आपके लिए या इस रिश्ते के लिए, they try to do that, ठीक है। मुझे ये भी लगता है कि ये पर्सन ना आ, इनका हमेशा, ये पर्सन पता है कैसे माइंडसेट के है, खुश रहो और खुश रहने दो, तुम भी ज़्यादा लोड मत लो, मुझे भी ज़्यादा लोड मत दो। अगर रिश्ता कभी ख़राब भी हो जाता है या फिर आप दोनों के रिश्ते में कुछ बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ भी जाती है ना, ये अपने आप को बहुत बैलेंस्ड रखते हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक एडवाइस दूंगी कि जब आप दोनों के रिश्ते में कुछ प्रॉब्लम आती है, आप खुद के साथ बुरा पेश मत आओ, क्योंकि ये पर्सन वैसा कुछ नहीं करते हैं। आप देवदासीन बन जाते हो, आप पारो बन जाते हो और ये पर्सन देवदास नहीं बनते हैं। ये खुश रहने की कोशिश करते हैं और बैलेंस रहते हैं। ये पर्सन बहुत बैलेंस, इस पर्सन का माइंडसेट बहुत ही बैलेंस्ड है, ओके। आप बहुत इमोशनल हो, ये पर्सन बहुत प्रैक्टिकल है। तो don't beat yourself up, specially separation के वक्त आप अपने आप को परेशान मत किया करो फॉर दिस पर्सन, ठीक है। <clears throat> हो सकता है ये पर्सन अभी आपसे दूर है या ब्लॉक कर रखा है या आपको बोल रखा है कि मुझे तुम नहीं चाहिए हो या रिश्ता नहीं चाहिए है। अ, क्योंकि मुझे इस पर्सन की एनर्जी ऐसी लग रही है जहाँ पे ये थोड़ा सा डिफेंसिव हो रहे हैं या मे बी थोड़ी सी बाउंड्रीज बना के चल रहे हैं कि मतलब अगर जब ये आपसे दूर होते हैं ना, ये एक बाउंड्री बना लेते हैं आप दोनों में, जहाँ से ना आप उनके बारे में जान पाते हो ना वो आपके बारे में जान पाते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा एक्सट्रीमिटीज़ में चलते हैं ये पर्सन। छोड़ दिया तो फिर बात भी नहीं करेंगे, रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे, आपकी स्टोरी नहीं देखेंगे, आपको, आपको आपका कॉल नहीं उठाएंगे, मतलब फिर एकदम से कट ऑफ हो जाएंगे और फिर बात करेंगे तो बहुत ध्यान देंगे, बहुत अटेंशन देंगे, ठीक है। इस पर्सन के ना ड्यूअल पर्सनालिटीज़ है, टू बी वेरी फ्रैंक। एक पर्सनालिटी बहुत समझदार है, बहुत पेशेंट है, बहुत काम है, बहुत लविंग है, और एक पर्सनालिटी है बहुत ही ढीठ, बहुत ही इग्नोरेंट। सो आप ये पर्सनालिटी टाइम टू टाइम इस पर्सन की देखते होंगे। मुझे ऐसा लगता है ये पर्सन इंतज़ार कर रहे हैं एक अपॉर्चुनिटी का। मैंने बोला ना, अपॉर्चुनिटी पसंद इंसान है ये। जैसे ही अपॉर्चुनिटी मिलती है You know एकदम से गले पड़ जाते हैं। तो ये अगर आप दोनों सेपरेशन में हो या नो कांटेक्ट में हो तो ये एक एक किसी किसी चीज़ का वेट कर रहे हैं, किसी टाइम का वेट कर रहे हैं ताकि एक नई शुरुआत कर सके आपके साथ। तो एक चीज़ तो क्लियर हो चुकी है कि ये पर्सन आपके साथ एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, रिश्ते की एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। ओके, मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आ, ये पर्सन ना, ये पर्सन किसी भी सिचुएशन में ना, चाहे आप दोनों में जो कुछ भी चल रहा हो, ये अपने आप को सही माइंडसेट रखने की काफ़ी कोशिश करते हैं। कभी भी अपना माइंडसेट अनस्टेबल नहीं होने देते हैं, सही सोचते हैं, प्रैक्टिकल सोचते हैं, एक बैलेंस बना के चलते हैं कि ठीक है मुझे ये पर्सन चाहिए, मैं इससे प्यार करती हूँ या करता हूँ, लेकिन मुझे अपना आपा नहीं खोना है, मुझे आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होना है, मुझे पागल नहीं हो जाना है प्यार में। तो बहुत ही बैलेंस्ड पर्सनैलिटी है, आप जिनसे भी डील कर रहे हो बहुत ही बैलेंस्ड। तो आपको भी ऐसा बनना है, क्योंकि अगर एक पर्सन ओवरली इमोशनल है और एक पर्सन बहुत प्रैक्टिकल है ना, ये चीज़ बहुत ही ख़तरनाक हो जाती है रिलेशनशिप में। और जो इंसान इमोशनल है उसको बहुत कुछ सहना पड़ता है। तो अपने आप को थोड़ा सा इस पर्सन के साथ डील करना है तो प्रैक्टिकल बनाओ, ठीक है। मुझे लगता है ये पर्सन अगर कभी सैड हुए भी थे या अगर बहुत दुखी थे, अनस्टेबल थे या बहुत you know they are not, अगर वो खुश नहीं थे uh, किसी भी वक्त, अगर ये पर्सन बहुत दुख से गुजर रहे थे, पेन से गुजर रहे थे, तो now there over it. अब वो उस फेज से निकल चुके हैं, अब वो अपने आप को खुश रखने की कोशिश करते हैं, अब वो खुश, काफ़ी हील्ड दिख रहे हैं मुझे और काफ़ी सॉर्टेड लग रहे हैं मुझे। ओके, ये पर्सन देखिए ऐसा हो सकता है कि इस पर्सन को ऐसा कुछ तो है इस रिश्ते के बारे में जो इस पर्सन को लगता है कि ये तो नहीं हो पाएगा, या तो ये शादी है, लाइक मे बी फ्यूचर को लेकर दे आर वेरी, मतलब ऑलरेडी इस पर्सन ने गिव अप कर चुके हैं कि नहीं ये तो नहीं हो पाएगा, मैं शादी तो नहीं कर पाऊँगा, या कुछ तो है। या तो ये रिश्ते के यूनियन, अगर आप दोनों सेपरेशन में हो तो यूनियन को लेकर इस पर्सन को लग रहा है इस वक्त के मे बी हमारा यूनियन नहीं हो पाएगा। अ, एक होपलेसनेस देख रही हूँ मैं उनके अंदर, लेकिन ये एक ऐसा इंसान नहीं है जो काफ़ी टाइम तक इस एनर्जी में रहे। ये अपने आप को जल्दी से उससे बाहर निकाल लेते और एकदम होपफुल हो जाते हैं कि नहीं मुझे वो चाहिए, मुझे वो किसी भी हाल में चाहिए। इस पर्सन को ना आ, मैं एक चीज़ आपको और बताना चाह रही हूँ जो आपको सुनने में थोड़ी बुरी लग सकती है, वो ये है, ये पर्सन ट्रस्टवर्दी हंड्रेड परसेंट नहीं है। थोड़ा आपसे कोई ब्यूटीफुल दिख जाए या मतलब इस पर्सन की जो लॉयल्टी है वो डगमगाई हुई दिख रही है मुझे। आपसे थोड़ा कोई बेटर इनको दिख जाए, मतलब जल्दी भी किसी से भी इम्प्रेस हो जाते हैं, किसी से भी बात करने लगते हैं, किसी से भी दोस्ती कर लेते हैं, किसी के भी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। हाँ, ये चीज़ है कि आपसे सच्चा प्यार करते हैं, आपके लिए फीलिंग्स ट्रू है, लेकिन हाँ किसी और की तरफ ये जल्दी अट्रैक्ट हो जाते हैं। ये इनकी एक बैड हैबिट कह लो या लॉयल्टी आप इनसे हंड्रेड परसेंट उम्मीद नहीं कर सकते फ़िलहाल तो। मैं फ्यूचर की बात नहीं कर रही हूँ, ठीक है। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि ये पर्सन ना किसी सच्चाई से भाग रहे हैं, स्पेशली मतलब जब भी कोई सच्चाई फेस करने की बात आती है, चाहे आपके कोई सवालों के जवाब देना हो, चाहे कुछ सच बताना हो, ये अपने आप को बिज़ी कर लेते हैं, ये उस सच्चाई से मुंह फेर लेते हैं और ऐसे दिखाते हैं कि कुछ हुआ ही नहीं, you know. मतलब सच्चाई से भागने की आदत इस पर्सन को मुझे बहुत स्ट्रांगली यहाँ पे दिख रही है। मैं ये भी देख रही हूँ कि ये पर्सन पता नहीं क्यों, लेकिन ये चीज़ भी सुनने में बुरी लग सकती है, लेकिन ये बैकअप प्लान लेके चलते हैं कि अगर ये नहीं तो ये सही। मतलब देखो यार, कुछ लोगों को ना सिर्फ अच्छी अच्छी बातें सुननी होती है, फिर वो गलत सलत कमेंट्स करते हैं, तो प्लीज़ मत करिए। मेरा काम है आपको सच बताना। यहाँ पे मैं आपका मन रखने के लिए या आपका दिल बहलाने के लिए नहीं बैठी हूँ, मैं रीडिंग सच में जो है वो बताने के लिए बैठी हूँ। और मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन एक बैकअप रखते हैं, ठीक है। और मैं ये भी देख रही हूँ कि भले ही अभी करंटली थोड़ा सा होपलेस हो रखे हैं, लेकिन बहुत ही जल्द ये पर्सन होपफुल हो जाएंगे कि नहीं यार, हो सकता है हमारे बीच फिर से रिश्ता बन सकता है, हमारे बीच सब कुछ ठीक हो सकता है। ये पर्सन पता नहीं क्यों लेकिन इस वक्त ऐसी एनर्जी में है कि जो होगा देखा जाएगा, या जो हो रहा है वो सही हो रहा है, भगवान की मर्ज़ी होगी इसीलिए हो रहा है। बहुत स्ट्रांगली इस एनर्जी में है। मतलब जैसे होता है ना कि हाथ आ, हाथ ऊपर कर लेना कि अब मैं नहीं करूँगा, जो करेगा भगवान करेंगे, जो होना होगा नसीब में जो लिखा होगा वो होगा। तो ऐसी एनर्जी में बहुत स्ट्रांगली दिख रहा है, जहाँ पे उन्होंने मे बी सरेंडर कर दिया है, कुछ एक्शंस लेना नहीं चाह रहे हैं क्योंकि उनको लगता है कि जो नसीब में है वो तो होकर रहेगा, तो मैं बेफिजूल में क्यों अपने टाइम वेस्ट करूँ या मैं क्यों अपना दिमाग चलाऊँ। लेकिन हाँ, ये पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं, फीलिंग्स है आपके लिए, बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स है, और इनको ये भी पता है कि आप भी करते हो। और इनको ये पता है कि प्यार तो कभी ख़त्म नहीं होगा, चाहे आप दोनों में दूरियां आ जाए, चाहे आप दोनों की शादी भी कहीं और हो जाए ना, तो भी इस पर्सन को पता है कि प्यार तो हमेशा रहेगा। ये आपके साथ बहुत ही प्यार प्यारा कनेक्शन फील करते हैं, बहुत सेफ फील करते हैं, बहुत प्रोटेक्टेड फील करते हैं। पता नहीं क्यों लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन ना इनको ऐसा लगता है कि जब भी, भी कुछ सही करने जाते हैं कुछ गलत हो जाता है। ओके, तो मैं इसको रख देती हूँ, दूसरी कैंडल जलाती हूँ। तो इस पर्सन को लिटरली ऐसा फील होता, होता है हमेशा कि मैं कुछ ठीक से करने जाता हूँ, मैं सुधरने जाता हूँ या मैं अपने एक्शंस ठीक करने जाता हूँ तो कुछ गलत हो जाता है। तो क्यों? मतलब ये पर्सन लिटरली शॉक्ड है कि ऐसा क्यों होता है कि जब भी मैं कुछ सही करने जाता हूँ तो चीज़ें गलत हो जाती है, कुछ बिगड़ जाता है, you know मैं कुछ ढंग से कर क्यों नहीं पाता। तो ये बहुत शैबी हो सकते हैं अपने एक्शंस। इस पर्सन के एक्शंस ना ऑल ओवर द प्लेस होते हैं, सही ढंग से एक्शंस नहीं ले पाते हैं, ठीक है। मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है ये पर्सन की बहुत इच्छा है कि फ्यूचर में जाके आप दोनों की शादी हो और ये आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं, हैप्पी रहना चाहते हैं। लेकिन इस पर्सन को ऐसा भी लगता है कि फैमिली नहीं मानेगी और ये अपने फैमिली से आपसे भी ज़्यादा प्यार करते हैं, या आपके लिए कभी भी अपनी फैमिली को हर्ट नहीं करेंगे, या जो लोग उनसे प्यार करते हैं, जो लोग उनकी फैमिली है, वो उनको कभी भी हर्ट करके आपसे शादी नहीं करेंगे, ठीक है। मुझे ऐसा भी लगता है कि ये पर्सन ऐसे है ना जो इनको लाइफ में सब कुछ चाहिए, इनको लाइफ में प्यार भी चाहिए, इनको लाइफ में फ्रीडम भी चाहिए, दोस्त भी चाहिए, you know, तो इनको बाउंडेज, कोई इनको अटका के रखे, पकड़ के रखे, जकड़ के रखे, ये चीज़ इन्हें बिल्कुल पसंद नहीं है। They don't like anyone trying to bring them, trap them. उनको लगता है कि कभी-कभी इनको लगता होगा कि आप इनको ट्रैप कर रहे हो, आप इनको पकड़ के रखना चाहते हो, जो वो नहीं पसंद करते हैं। They don't like. Freedom पसंद इंसान है, स्पिरिट, फ्री स्पिरिटेड इंसान है, एडवेंचरस भी हो सकते हैं। इनको मे बी ट्रैकिंग करना, एडवेंचर पे जाना, एडवेंचर ट्रिप्स लेना, बाइकिंग या लॉन्ग बाइक रूट्स, क्या कहते हैं उसको, राइड्स पे जाना बहुत पसंद है। ओके, तो डेयरिंग बाज इंसान है और इनको कोई ट्रैप करके रखे इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। लेकिन हाँ, ये पर्सन अब एक चीज़ करेंगे आने वाले समय में, वो है अपनी फीलिंग्स को अच्छे से एक्सप्रेस करना, क्योंकि बहुत कुछ अंदर छुपा के रखा है, बहुत कुछ अंदर समा के रखा है जो एक्सप्रेस नहीं किया है इस पर्सन ने आज तक, जो कि ये करेंगे आने वाले समय में। Oh my God, this person is so attracted towards you. इतना स्ट्रॉन्ग फिजिकल अट्रैक्शन है इस पर्सन को। आप जैसे दिखते हो, आपकी बॉडी, आपके लुक्स इस पर्सन को बहुत ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्ट करते हैं और आपके बारे में आपका एक ऑरा है जो इस पर्सन को बहुत अट्रैक्ट करता है। मुझे ऐसा लगता है ये पर्सन को, ओके, ये चीज़ सुनने में आपको थोड़ी फ़नी लग सकती है, लेकिन अगर ये पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं तो वो करने के लिए उनको सबसे ज़्यादा मतलब मोटिवेट करती है आपकी ब्यूटी और फिज़िकल, जो आप दोनों के बीच की फ़िज़िकल केमिस्ट्री है, like the sex is really good. उनको आपके साथ सेक्सुअल केमिस्ट्री बहुत स्ट्रॉन्ग फील होती है, इंटीमेसी अलग लेवल पे फील होती है, पैशन अलग लेवल पे फील होता है और उनको लगता है कि अगर मैं शादी करके you know sexually किसी के साथ हैप्पी रह पाऊँगा तो ये यही इंसान है। ओके, तो हाँ, ये उस चीज़ के लिए भी आपसे शादी करना चाहते हैं because sexually you are too good. Okay, मुझे लगता है पास्ट में कुछ एंसेस्ट्रल कर्स रहा है इस पर्सन के ऊपर, जिसकी वजह से ये कभी-कभी बहुत पेन में, बहुत दुखी, डिप्रेस्ड रहते थे। बट अब मुझे लगता है इट इज़ ओवर। अगर कोई एंसेस्ट्रल कर्स था इस पर्सन के ऊपर तो वो ख़त्म हो चुका है। सो या ये एक एक्स्ट्रा चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है, इसलिए मैं बता रही हूँ। पता नहीं क्यों, लेकिन अभी भी मुझे ये लग रहा है कि ये पर्सन को आप चाहिए भी हो, लेकिन इनको फ्रीडम भी चाहिए। तो अगर आप एक ऐसा पर्सन चाह रहे हो कि जो you know आपके साथ रहे, कंसिस्टेंट रहे, बहुत ज़्यादा दोस्त, बहुत ज़्यादा आउटवर्ड आउटगोइंग ना हो, you know आपको ज़्यादा वक्त दे, आपको ज़्यादा समय दे, तो ये वो पर्सन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये पर्सन कभी भी बंधना बंधना पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। सो या मुझे पता नहीं क्यों लगता है इनके लाइफ में ना कोई चॉइस थी पास्ट में, कोई थर्ड पार्टी थी, बट अब वो नहीं है। लाइक like, आपके साथ साथ कोई और था इनके लाइफ में। ओके, किसी किसी के लिए ये दोस्त है, this is not a romantic thing, okay. Yes, किसी किसी के लिए ये दोस्त थे जिनके ऊपर इन्होंने इन, मतलब आपके ऊपर इन्होंने दोस्तों को चुना था, लेकिन अब उनके लाइफ में कोई नहीं है। Now they just want you in their life, ठीक है। अब वो चूज़ कर चुके हैं आपको, अब कोई और पर्सन नहीं है इनके लाइफ में आपके अलावा। मुझे ऐसा लगता है ये पर्सन आपसे कम्युनिकेट करेंगे बहुत ही जल्द आने वाले समय में, और जो भी इनकी ट्रूएस्ट इंटेंशंस है, ट्रूएस्ट फीलिंग्स है, जो प्योर फीलिंग्स है ना इनकी, वो आपके सामने शेयर करेंगे, ठीक है। आप दोनों में मुझे लगता है आप दोनों की कम्युनिकेशन बहुत अच्छी होती है, जब भी होती है बहुत अच्छी होती है, बहुत इनोसेंस भरी होती है उस कम्युनिकेशन में, ठीक है। इस पर्सन के लिए अपनी फैमिली बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, थी और रहेगी, ये चीज़ मैं आपको बता दूँ। अगर इनकी फैमिली नहीं आपको एक्सेप्ट करती तो ये नहीं करेंगे आपसे शादी, ओके, क्योंकि बहुत स्ट्रांगली फैमिली ओरिएंटेड पर्सन है। ओके, मुझे ये भी लग रहा है यहाँ पे कि ये पर्सन ना अब अपने अब काफ़ी सुधर चुके हैं। लाइक पास्ट में अगर इनको कोई बुरी आदतें थी या फिर बुरी तरह से बिहेव करते थे, गाली देना या कुछ अब्यूज़िव इनके कोई एट्रीब्यूट्स थे, तो वो इट इज़ ओवर नाउ। अब ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा मैच्योरिटी आ गई है इनके अंदर, और जो भी बुरी आदतें हैं या बुरे थॉट्स हैं या बुरा जो भी है वो उससे बाहर निकल चुके हैं। ओके, यस, क्लियरली देख रही हूँ मैं यहाँ पे।
इस पर्सन को लेकिन एक कहीं ना कहीं डीप इनसाइड ऐसा लगता है कि सब ठीक होगा, आपके और उनके बीच में सब कुछ ठीक होगा, सही वक्त पे चीज़ें होंगी। बहुत ही होप रखा हुआ है इस पर्सन ने, ठीक है, बहुत फेथफुल दिख रहे हैं, लाइक फेथ, फेथफुल बोल रही हूँ, फेथ रखा हुआ है ऐसा दिख रहा है मुझे यहाँ पे। इस वक्त ये पर्सन अपनी लाइफ में उस फेज़ में है जहाँ पे ये सिर्फ अपने दिल की आवाज़ सुन रहे, सुनना चाहते हैं, अपनी मर्ज़ी से अपनी लाइफ जीना चाहते हैं। अगर आप इनको पिन डाउन करना चाहते हो या तुम ये करो वो करो, तो ये पर्सन शायद नहीं मानेंगे क्योंकि वो उस माइंडसेट में बिल्कुल भी नहीं है। Okay, this is not someone जिनको आप पिन डाउन कर सकते हो। ओके, ये कभी भी पिन डाउन नहीं होंगे, ये चीज़ आप मुझसे लिखवा लेना। शादी की, अगर आप इनसे शादी भी करते हो, ये पर्सन कभी भी आपकी बात हंड्रेड परसेंट नहीं मानेंगे। They will do what they want. मनमौजी है, इनको बहुत से सपने भी आते हैं आपको लेकर या आ रहे हैं, ठीक है, जो इनको बोल रहे हैं कि एक नई शुरुआत करनी चाहिए इनको आपके साथ। मुझे लगता है इस पर्सन को ना प्यार दिखाने में, प्यार शो करने में थोड़ी दिक्कत आती है, वहाँ चीज़ें जाके अटक जाती है। This is this person is very bad at expressing their feelings. प्यार, प्यार से बिहेव करना, प्यार शो करना, you know, वो चीज़ इनको थोड़ा प्रॉब्लमेटिक लगती है। मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन बहुत मटेरियलिस्टिक भी है। मैंने शुरुआत में क्या बोला, फ़ायदे, फ़ायदा देखते हैं, तो ये पर्सन कुछ तो फ़ायदा इस वक्त भी थोड़ा सा ये चालाक टाइप है, क्योंकि जहाँ इनको फ़ायदा दिखता है ये वहीं रहना, वहीं पे कुछ करना पसंद करते हैं। सो अगर ऐसा वक्त आता है जहाँ पे इनको अपना फ़ायदा चुनना हो या आपको चुनना हो, तो ये अपना फ़ायदा चुनेंगे, टू बी वेरी फ्रैंक। मुझे लगता है कि अगर इस पर्सन ने कभी भी पास्ट में आपको लेकर कोई भी गलत इंटेंशंस रखी थी या आपके बारे में कुछ गलत सोचा था या आपके साथ कुछ भी गलत किया था, उसका कर्मा उन्हें डेफिनेटली भुगतना पड़ा है, और वो भी ऐसा भुगतना पड़ा है कि बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी, डिप्रेशन फेस करनी पड़ी है इस पर्सन को। सो या इसको रख देती हूँ। सो या इतनी ही एनर्जी निकल के आई है। uh, कैसी लगी आपको ये रीडिंग, आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। कनेक्ट हुई है, नहीं हुई है, आपको क्या कनेक्ट हुआ है आपके साथ, वो भी आप कमेंट्स में बता सकते हो। एंड uh, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा and stay blessed. Love you.